सो हेलो फ्रेंड्स, मैं आकाश और आप देख रहे हैं yourview. तो यहाँ पर दोस्तों Oppo F11, Oppo F11 Pro users के लिए एक न्यू अपडेट रोल आउट किया जा रहा है जिसका वर्जन नेम है दोस्तों c.32। इस अपडेट में दोस्तों आपको क्या कुछ बग्स फिक्स किए गए हैं, किस तरह के फीचर्स को ऐड किया गया है और कौन से मंथ का सिक्योरिटी पैच मिलता है, मैं सारा कुछ इस वीडियो में पूरे डिटेल में बताने वाला हूँ। और उसके साथ साथ दोस्तों इसी अपडेट से रिलेटेड कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन है जो कि मैं आगे इस वीडियो में बताऊँगा। और यही नहीं दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं ColorOS 11 जो कि एंड्रॉइड 11 बेस्ड है Oppo F11, Oppo F11 Pro users के लिए दिसंबर के मंथ में आने वाला है। तो इसी से रिलेटेड दोस्तों आप लोगों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस मेरे पास आ रहे हैं, तो उसी क्वेश्चन के मैं जो भी आंसर होगा, मतलब कि आपके जितने भी डाउट्स है वो सारा का डाउट्स यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ ColorOS 11 से रिलेटेड। तो आप ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं, ये जो अपडेट प्रोवाइड किया जा रहा है c.32 का, ये अभी काफ़ी सारे यूज़र को नहीं मिला है, तो उन लोगों को कब तक मिलेगा? तो दोस्तों आप लोग 10 से 15 दिन वेट करो, आपको 10 से 15 दिन बाद यानी कि दोस्तों इस नवंबर के एंड तक c.32 का अपडेट प्रोवाइड कर दिया जाएगा आपके डिवाइसेस में। क्योंकि दोस्तों ये जो अपडेट्स है अब बैच वाइज प्रोवाइड किया जाता है, इस वजह से कुछ यूज़र को पहले मिल रहा है और कुछ यूज़र्स को बाद में मिल रहा है। तो आप लोग टेंशन ना लो, जल्द आपके डिवाइस में भी c.32 का अपडेट प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब अब बात कर लेते हैं दोस्तों ये जो अपडेट प्रोवाइड किया जा रहा है इसका अपडेट का साइज क्या है, मतलब कि कितने एमबी का है। तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं 281 एमबी का ये अपडेट प्रोवाइड किया जा रहा है। और इसके लर्न मोड में क्लिक करते हैं, मतलब कि अपडेट लॉग में चेक कर लेते हैं कि क्या कुछ फीचर्स प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पर आप अबाउट दिस अपडेट में देख सकते हैं, update to the new version of ColorOS, this version apply the October 2020 Android security patch to enhance the stability and security of your phone system. और उसके बाद दोस्तों अपडेट लॉग में security added the October 2020 Android security patches to enhance system security, यानी कि दोस्तों ये जो 281 का अपडेट प्रोवाइड किया जा रहा है इसमें आपको सिर्फ सिक्योरिटी पैच मिल रहा है जो कि अक्टूबर का है, नवंबर का नहीं है, क्योंकि अभी नवंबर का सिक्योरिटी पैच अभी तक रिलीज नहीं किया गया है, अभी अक्टूबर का ही सिक्योरिटी पैच प्रोवाइड किया जा रहा है। अब यहाँ इसी अपडेट से रिलेटेड कुछ ऐसे क्वेश्चन आए थे दोस्तों जो कि आप लोगों की तरफ से जिन जिन यूज़र्स को ये अपडेट मिल चुका है, जो कि उन लोगों का कहना था कि ये माई ओप्पो एप्लीकेशन एक प्रोवाइड किया जा रहा है जो कि इस अपडेट के करने के बाद। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, ये अपडेट करने के बाद माई ओप्पो एप्लीकेशन आपके डिवाइस में नहीं आया है। ये जिनके डिवाइस में अभी तक c.32 का अपडेट नहीं मिला उनको भी ये एप्लीकेशन मिल चुका है, क्योंकि दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है आपके डिवाइस में पहले से था माई ओप्पो एप्लीकेशन, जो कि आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाते थे तो ऊपर में आपको अकाउंट का ऑप्शन मिलता था। तो वो एप्लीकेशन है दोस्तों माई ओप्पो एप्लीकेशन से ही रिलेटेड था, जो कि इंटरनल एप्लीकेशन था, आपको शो नहीं करता था आपके ऐप ड्रॉअर में या फिर होम स्क्रीन में। लेकिन यहाँ पर इसको कम्युनिटी ऐप बना दिया गया है ओप्पो की तरफ से, जिस वजह से ये आपके ऐप ड्रॉअर या फिर होम स्क्रीन में शो कर रहा है।
ये तो हुआ दोस्तों c.32 update से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। अब बात कर लेते हैं ColorOS 11 की, जो आप सभी के क्वेश्चन आ रहा है, आप सभी के डाउट्स है वो क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है कि ये जो बीटा अपडेट दिसंबर में प्रोवाइड किया जाएगा ये क्या सभी यूजर्स के लिए होगा या फिर लिमिटेड यूजर्स के लिए होगा। जैसा कि पिछले साल बैच बाय बैच प्रोवाइड किया जाता था, कोटास अवेलेबल होता था, कोटास के रहते हुए फॉर्म फिल किए तो आपको अपडेट मिलेगा वरना नहीं मिलेगा। तो सेम दोस्तों ColorOS 11 में भी है, बैच बाय बैच प्रोवाइड किया जाएगा, कोटास रहते हुए अगर आप फॉर्म फिल किए तो आपको अपडेट मिलेगा वरना नहीं मिलेगा। तो अगर आप इस चैनल के ओल्ड सब्सक्राइबर हो और मेरे ग्रुप के ओल्ड मेंबर हो तो आपको काफ़ी अच्छे तरीके से पता होगा कि फॉर्म कैसे फिल करना है। अगर आप न्यू मेंबर हो, फॉर्म कैसे फिल करना है आपको नहीं पता है तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना है ताकि जब भी अपडेट से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन आता है तो हमारे चैनल में सबसे पहले आपको वीडियो मिल जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं, ये जो अपडेट प्रोवाइड किया जाएगा दिसंबर में, लेकिन दिसंबर में किस तारीख को प्रोवाइड किया जाएगा, किस डेट को प्रोवाइड किया जाएगा वो तो हमें पता नहीं है। तो उसके लिए भी दोस्तों आप सभी को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हो तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। और मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, उस ग्रुप में जाकर के ज्वाइन हो जाओ, जो कि मेरा ही ग्रुप है। वहाँ पर मैं आप सभी को लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा अपडेट से रिलेटेड। तो कैसे फॉर्म फिल करना है, कितने यूजर्स को मिलेगा और कब मिलने वाला है, किस तारीख को मिलने वाला है, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन उस ग्रुप में सबसे पहले मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो कि अगला क्वेश्चन है कि दिसंबर में तो बीटा अपडेट प्रोवाइड किया जाएगा, जैसा मैंने बताया लिमिटेड यूजर्स के लिए होगा, कोटाज अवेलेबल कराया जाएगा, लेकिन बीटा अपडेट के रिलीज होने के कितने दिन बाद स्टेबल अपडेट प्रोवाइड किया जाएगा जो कि सभी यूजर्स के लिए होगा। तो यहाँ पर दोस्तों जैसा कि पिछले कुछ डिवाइसेस को ColorOS 11 का बीटा अपडेट प्रोवाइड किया गया था पिछले मंथ, और इस मंथ दोस्तों दो डिवाइसेस को ColorOS 11 का स्टेबल अपडेट भी प्रोवाइड कर दिया गया है। तो हो सकता है दोस्तों oppo F11 और oppo F11 pro users को भी जनवरी या फिर फरवरी मंथ तक स्टेबल अपडेट प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया जाए। तो अभी सबसे पहले बीटा अपडेट देखते हैं और उसके बाद तो मेरे चैनल में वीडियोस आते रहेगा इसी अपडेट से रिलेटेड, इसी जो अपडेट से इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड। तो आशा करता हूं दोस्तों आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आप सभी को अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल कर दे ताकि मेरी फ्यूचर में आने वाले वीडियो देख सके सबसे पहले।